जै मातादी दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी यूटीव चैनल पर, आज मैं आपको इस वीडियो में सुनाऊंगी माग मास की महात्मे का 27 अध्याय, तो आईए करती हैं अध्याय को प्रारव प्रेत कहने लगा कि हे पथिक, मैं इस समय तुम्हारे पास जो यह गंगाजल है उसे मांगता हूँ, क्योंकि मैंने इसका बहुत कुछ महात्मे सुना है, मैंने इस परवत पर गंगाजल का बड़ा अध्भुत आश्चर्य देखा था, इसलिए यह जल मांगता हूँ, मैं प् उसके पुत्र ने उसकी अस्थियों को इखटना करके गंगा में कंखल स्थान में गिरवा दिया, उसी समय वह राक्षस्त्व त्याकर सद्गती को प्राप्थ हुआ, मैंने पृत्यक्ष देखा है, इसलिए मैंने तुमसे प्रार्थना की है, मैंने पहले जन में तीर्थ स् दुख पा रहा हूँ, इस योनी में मुझको हजारों वर्ष बीद गए, इस समय आप जल देकर मेरी प्राणों को जो कंठ तक आ गए हैं बचाओ, कुष्ट आदी रोग से भी मनुश्य प्राणों को त्याक करने की इच्छा नहीं करता, देव धुती कहने लगे कि ऐसे उस प्रेत की वचन सुनकर वह ब्रहमन बड़ा विस्मित हुआ और वह अपने मन में विचारने लगा कि संसार में पाप और पुण्य के फल अवश्य आ पड़ते हैं, देव, दानव, मनुश्य, कीडे, मकोडे भी रोगों से पीडित होते है बाल तथा व्रुधों को मरण, अंदा तथा कुबडापन, एश्वर्य, दरिद्रता, पांडित्य तथा मूर्गता सब कर्मों से ही होता है, इस कर्म भोमी में जिन्होंने न्याय से धन एकटा किया वह धन्य है यह सुनकर प्रेट गदगदवाणी में बोला, हे पथिक, मैं जानता हूँ कि आप सरवग्य है, आप मुझको जीवन का आधार जल इस प्रकार दो, जैसे मेख चातक को देता है तब पथिक कहने लगा कि हे प्रेट, मेरे माता पिता ब्रुगुक शेत्र में बैठे है, मैं उन्ही के लिए जल लाया हूँ अब बीच में तुमने गंगा के संगम का जल मांग लिया, अब मैं इसी धर्म संधे में पढ़ गया कि क्या कांड वस्तु में यग्यों को इतना नहीं मानता, जितना प्रांड रक्षा को मानता हूँ इसलिए प्रेट को जल देकर त्रप्त करके माता पिता के लिए फिर जल लाऊंगा लोमस जी कहने लगे कि इस प्रकारी उस पठिक ने गंगा यमुना के संगम का जल उस प्रेट को दिया उस प्रेट ने प्रीति पूर्वक जल को पिया, उसी समय वह प्रेट शरीर को छोड़ कर दिव्य देहधारी हो गया केरल कहने लगा कि बिंदो मात्र गंगा जल से वह प्रेट मुक्त हो गया हम समझते हैं कि भ्रमा जी भी इस जल के गुण का वर्णन नहीं कर सकते नहीं तो महादेव जी इस जल को मस्तक पर क्योधारन करते इस संसार में जो मनुष्य काया, वाचा और मंसा से पापों से रंग गए हैं वह गंगा जल के बिना नहीं धुलते गंगा जल के सेवन से मुक्ती, सदा, सन्मुक खड़ी रहती है जिसके जल को सपर्ष करते ही, प्रेत प्रितत्व को छोड़ कर मुक्ती को प्राप्त होते हैं जो गंगा स्नान करता है, वह वैश्नव पत को प्राप्त होता है यदि सम्बंधी लोग गंगा जल से तरपन करे तो नर्क में रहने वाले पित्र लोग स्वर्ग में चले जाते हैं और स्वर्ग में रहते हुए ब्रहमात्व को प्राप्थ होते हैं गंगा जल के समान और कोई मुक्ती का साधर नहीं वह प्रेत वहां से चला गया और एक मास में जब माग मास आया तो उसने सुने हुए प्रयाक महात्मय की अनुसार गंगा यमुना की संगम पर स्नान करके पिशाच शरीर को धारण कर भक्ती पूर्वक नारायन की स्तुती करता हुआ वह द्रविट देश का राजा गंधर्वो से सेवित उत्तम विमान पर बैठकर इंद्र पूरी को गया सोहे द्वच यह इतिहास पापों का जल्दी ही नाश करता है इसमें धर्म का ग्यान होता है यह पुण्य यश तथा कीर्दी को बढ़ाने वाला है ग्यान तथा मोक्ष का देने वाला है तुम भी सद्गती पाने के लिए प्रियाक चलो वहाँ पर हम ऐसा स्नान करें जो देवताओं को दुरलब होता है वहाँ पर श्राप से पैदा हुआ पिशाचपन सब नाश को प्राप्थ हो जाएगा इस प्रकार लोमश जी के मुख से अमरित में मधूर कथा को सुनकर मानो अमरित पीकर सब प्रसं किया तो दोस्तों यहां होता है माक मास के महात्मे का 27 अध्याय समा आगे की और अध्याय सुनने के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करें और शेर करना ना भूले